आज मैं matar की बहुत ही ज़्यादा लाजवाब और टेस्टी सब्ज़ी बनाना बताऊंगी। यह सब्ज़ी इतनी ज़्यादा टेस्टी बनती है कि अगर आपने एक बार बना ली तो हर बार ऐसे ही बनाना पसंद करोगे। और इसे बनाने का तरीका एकदम सिंपल है। तो चलिए matar की बहुत ही ज़्यादा टेस्टी सब्ज़ी बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम एक पैन में पानी गर्म करेंगे और इसमें डेढ़ कप फ्रेश matar डाल देंगे। अगर हम matar का मेजरमेंट करें तो हमने यहाँ पर 500 ग्राम matar लिए हैं। अब हम इसमें वन फोर टीस्पून नमक डाल देंगे। नमक पहले डालने से matar फीके नहीं लगेंगे। नमक को अच्छे से मिला देंगे और हाई फ्लेम पर हम matar को दो मिनट के लिए बॉईल कर लेंगे। और ये लीजिए, matar को बॉईल होते हुए दो मिनट हो गए हैं। अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और सारे matar को एक बाउल में बाहर निकाल लेंगे। अब हम पैन में एक टेबलस्पून तेल डालेंगे। तेल को हम गर्म कर लेंगे। जब तेल गर्म हो जाएगा हम इसमें काजू डाल देंगे। मैंने यहाँ पर 15 से 20 काजू लिए हैं और मैंने इन्हें बीच में से काट लिया है। काजू डालना बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हो। अब हम काजू को 10 से 12 सेकंड के लिए मीडियम टू लो फ्लेम पर फ्राई कर लेंगे। और ये लीजिए, हमने काजू को फ्राई कर लिया है। अब हम इन्हें एक बाउल में बाहर निकाल लेंगे। अब हम उसी पैन में चार से पाँच टेबल स्पून तेल और डालेंगे। और जब तेल गर्म हो जाएगा हम इसमें थोड़े खड़े गरम मसाले डालेंगे। मैंने यहाँ पर एक टीस्पून ज़ीरा, एक दालचीनी का टुकड़ा और साथ में आधा तेज पत्ता लिया है। साथ ही मैंने इसमें दो पिंच हींग डाल दी है। अब हम सारे खड़े गरम मसालों को कुछ सेकंड के लिए भून लेंगे। और ये लीजिए, हमारे खड़े गरम मसाले अच्छे से भुन गए हैं। अब हम इसमें दो medium size की प्याज बारीक कट की हुई डाल देंगे। आप चाहें तो यहाँ पर प्याज को कद्दूकस करके या फिर इसका पेस्ट बनाकर भी डाल सकते हो। अब हम प्याज को दो मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे। हमें यहाँ पर प्याज का कलर चेंज नहीं करना है, बस हमारी प्याज अच्छे से सॉफ्ट हो जाए, हमें इसे इतना भूनना है। और ये देखिए, हमने प्याज को सॉफ्ट हो जाने तक अच्छे से भून लिया है। अब हम इसमें एक टेबलस्पून लहसुन अदरक का पेस्ट डाल देंगे। अब हम लहसुन अदरक को इसका कच्चापन जाने तक एक से दो मिनट के लिए प्याज के साथ में अच्छे से भून लेंगे। और यहाँ पर हमने लहसुन अदरक को भी प्याज के साथ में अच्छे से भून लिया है। अब हम गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और इसमें मसाले पाउडर डालेंगे। मैंने यहाँ पर हाफ टी स्पून लाल मिर्च का पाउडर लिया है। साथ ही मैंने यहाँ पर एक टीस्पून भरकर धनिया पाउडर लिया है। साथ ही मैंने यहाँ पर वन फोर टी स्पून हल्दी पाउडर लिया है। इसी के साथ मैंने यहाँ पर एक टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर लिया है। यह कम तीखी होती है, इसे हम सिर्फ कलर के लिए डालते हैं। आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हो। साथ ही मैंने यहाँ पर हाफ टी स्पून गरम मसाला पाउडर डाल दिया है और अब हम इसमें हाफ टी स्पून नमक डाल देंगे। नमक और लाल मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर लीजिएगा। और अब हम सारे मसालों को प्याज के साथ में अच्छे से मिला देंगे।
और ये लीजिए, हमने सारे मसालों को प्याज के साथ में अच्छे से मिला दिया है। अब हम इसमें दो बड़े साइज़ के टमाटर का पेस्ट डाल देंगे और इसे भी मसालों के साथ में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर हमारे मसाले तले में ना लगे तो हम इसमें दो से तीन टेबल स्पून पानी डाल देंगे। और पानी डालने से ये होगा हमारे मसाले अच्छे से फूल जाएंगे। अब हम सारे मसालों को टमाटर के साथ में कंटिन्यू चलाते हुए छः से सात मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे। और यहाँ पर हमारे मसालों को भूनते हुए छः से सात मिनट हो गए हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारे मसाले अच्छे से भून गए हैं और मसालों में से ऑयल भी सेपरेट हो चुका है। अब हम इसमें दो टेबल स्पून दूध के ऊपर की मलाई डाल देंगे। मलाई डालने से हमारी ग्रेवी में थोड़ी रिचनेस आ जाती है। चाहे तो मलाई की जगह पर फ्रेश क्रीम का भी यूज़ कर सकते हो। अब हम मलाई को ग्रेवी के साथ में दो मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर अच्छे से भून लेंगे। और इस तरह से हमने मलाई को भी ग्रेवी के साथ में अच्छे से भून लिया है। अब हम इसमें उबले हुए सारे मटर डाल देंगे। मटर को उबाल कर डालने से यह फ़ायदा होता है कि हमारी सब्ज़ी जल्दी से बनकर तैयार हो जाती है। अगर हम मटर को ग्रेवी के साथ में डालकर पकाते हैं तो ये पकने में ज़्यादा टाइम ले लेते हैं। मैंने इसमें half teaspoon kitchen king masala और साथ ही एक टीस्पून कसूरी मेथी डाल दी है। साथ ही मैंने इसमें दो हरी मिर्च डाल दी है। हरी मिर्च को मैंने बीच में से काट कर डाला है। आप चाहें तो हरी मिर्च को बारीक कट करके भी डाल सकते हो। अब हम मटर को भी ग्रेवी के साथ में दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे। और ये लीजिए, हमने मटर को ग्रेवी के साथ में अच्छे से भून लिया है। अब हम इसमें एक कप गर्म पानी डाल देंगे। आप यहाँ पर गर्म पानी ही डालिएगा क्योंकि गर्म पानी डालने से कुकिंग प्रोसेसिंग रुकता नहीं है, चलता रहता है। और अब हम इसमें फ्राई किए हुए काजू डाल देंगे। थोड़े से काजू मैंने बचा लिए हैं, उसका इस्तेमाल हम बाद में करेंगे। और आप यहाँ पर देख सकते हैं गर्म पानी डालने से हमारी ग्रेवी में जल्दी उबाल आ गया है। तो बस अब हम पैन को कवर कर देंगे और गैस की फ्लेम को मीडियम टू लो करके हम इसे दो से तीन मिनट के लिए पका लेंगे। हमें इन्हें ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि सभी चीज़ें पहले से ही पकी हुई हैं। और यहाँ पर हमारी सब्जी को पकते हुए तीन मिनट हो गए हैं। अगर आपको यहाँ पर ग्रेवी पतली या गाढ़ी जैसी रखनी है, आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर लीजिएगा। अब हम लास्ट में बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे, अच्छे से मिला देंगे और इस पॉइंट पर गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे। और ये लीजिए, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और मज़ेदार काजू matar masala एकदम ज़बरदस्त बनकर तैयार है। आप इसे रोटी, पूरी, पराठे, चावल किसी के साथ में भी सर्व कीजिए, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। और इसे बनाना भी एकदम आसान है, तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और ट्राई करने के बाद कमेंट्स ज़रूर कीजिएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। और चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके।